अगर आप आरसीबी के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप काफ़ी इमोशनल होने वाले हैं। आरसीबी के स्टार बैट्समैन virat kohli ने एक Emotional Post लिखा है Instagram पर। वो पोस्ट देखकर आरसीबी के जो फैंस हैं वो काफ़ी इमोशनल हो गए हैं। virat kohli ने ट्वीट किया है जब आरसीबी बाहर हो चुकी है अब प्लेऑफ की रेस से, उसके बाद आज जाके virat kohli ने ट्वीट किया और काफ़ी Emotional Post किया है। virat kohli ने लिखा है कि इस सीज़न कुछ ऐसे पल थे जो कभी नहीं भूले जा सकते, लेकिन हम अपनी गोल से थोड़ा पहले चूक गए। हम निराश ज़रूर हैं, लेकिन हमें अपना सर ऊंचा रखना चाहिए। मैं टीम के लॉयल समर्थकों के प्रति आभारी हूं। मैं अपनी टीम को कोच, मैनेजमेंट और साथी खिलाड़ियों को भी धन्यवाद करना चाहता हूं। हमारा लक्ष्य अगली बार और अधिक मजबूती से वापसी करने पर है। आपको बता दें कि ये ipl का सोलहवां सीज़न है और आरसीबी अभी तक एक भी ट्रॉफी जीतने में कामयाब नहीं हो पाई है। आरसीबी का इस सीज़न जो परफॉर्मेंस थी आरसीबी की, वो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि शायद प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाए, लेकिन जब परसों गुजरात टाइटंस और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का मैच हुआ तो virat kohli पहले बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने शतक मारा। Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Dinesh Karthik कोई बल्लेबाज नहीं चला। एक छोर से विकेट गिरते जा रहे थे, लेकिन एक छोर से virat kohli पूरे आरसीबी की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेकर खड़े थे और फाइनली उन्होंने उस मैच में शतक जड़ दिया। लेकिन फिर जब गुजरात टाइटंस की इनिंग की बारी आई तो शुभमन गिल की जो पारी थी वो किंग Kohli की पारी पर भारी पड़ गई। शुभमन गिल ने भी शतक जड़ा और छक्का मार के अपना शतक पूरा किया और आरसीबी की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। वहां आरसीबी बाहर हो गई प्लेऑफ की रेस से। जब virat kohli डगआउट में बैठे हुए थे और शुभमन गिल की इनिंग चल रही थी और जब बाहर हो चुकी थी आरसीबी, तो virat kohli का जो फोटो था वो काफ़ी वायरल हुआ था। उन्होंने हैट अपने चेहरे पे कर रखी थी और काफ़ी सैड थे। उस पिक्चर को देखकर जो आरसीबी का फ़ैन नहीं भी होगा उनके दिल भी टूट गए होंगे, क्योंकि भाई virat kohli एक नाम है नहीं, virat kohli एक इमोशन है। अगर आप बात करें उनकी परफॉर्मेंस की इस ईयर तो छः सौ उनतालीस रन उन्होंने बनाए हैं और ऑरेंज कैप की लिस्ट में तीसरे नंबर पे हैं शुभमन गिल के बाद। ऐसा लग रहा था कि शायद इस बार आरसीबी क्वालिफाई कर जाए प्लेऑफ के लिए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। एक बार फिर से आरसीबी और आरसीबी फैंस का दिल टूट गया। ये इंतज़ार कब तक चलेगा आरसीबी फैंस का और आरसीबी का, या कब तक नहीं चलेगा ये हमें नहीं पता। आपको क्या लगता है कि अगले सीजन आरसीबी कम बैक करेगी और ipl की ट्रॉफी अपने नाम करेगी या नहीं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।